हे गाइस, tower of God की इस न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। तो लास्ट वीडियो हमने देखा था कि कैसे कून ने रेचल की बेइज्जती करके अपना बदला लिया और इसी के साथ ही बैम की टीम ने फर्स्ट राउंड में जीत लिया था। अब स्टोरी में आगे स्टोरी के स्टार्ट में हम देखते हैं कि असिस्टेंट अनाउंस कर रहा है कि कून ने स्वीट फिश को पकड़ लिया है और इसी के साथ ही पहला राउंड खत्म हो गया है। यहाँ पे बैम की टीम विजेता रही। यहाँ एक तरफ कून हंस रहा था, वहीं हम रेचल को देखते हैं जो कि जमीन पे बैठ गई थी गुस्से में और परेशान होकर, क्योंकि उसकी बहुत ही गंदी वाली बेइज्जती हुई थी। और इसी साथ ही असिस्टेंट ये अनाउंस करता है कि जो भी पार्टिसिपेंट अभी रेगुलर एरिया में है उन्हें वापस चले जाना चाहिए अपनी टीम के पास, क्योंकि राउंड खत्म हो चुका है। मैडो एक चीज को लेकर परेशान था कि स्वीट फिश पकड़ लिया गया। वहीं पार्ट्स मन में सोच रही थी कि मॉन्स्टर है कौन, क्योंकि वो लड़ते लड़ते थक चुकी थी और उसकी एटी परसेंट शुगर की पावर यूज करने के बाद भी थोड़ा सा भी थका भी नहीं था। लौटते हुए ये हाकिन से ये कहता है कि मुझे माफ कर दीजिए, हम पहला राउंड हार गए। हाकिन भी हंसते हुए रेचल से कहता है कि देखने में ऐसे इंटरेस्टिंग तो था कि तुम कितनी ज्यादा पैथेटिक हो, ये तुमने आज दिखा दिया। अब मुझे ये भी लगता है कि तुम यहाँ तक पहुंच कैसे गई, मैं कितना गधा था जो मैंने ये सोच लिया कि तुम काफी काम की हो। और इसी के साथ ही उससे ये भी कहता है कि दोबारा सोचना ही मत गलती से कि तुम अब आने वाले मैचेस में पार्टिसिपेट करो। यहाँ पर यूरा उससे पूछती है क्या रेचल तुम ठीक हो? रेचल अपना मुंह छुपाते हुए कहती है कि हाँ मैं ठीक हूँ। हम देखते हैं बैम की टीम में कून वापस आ चुका है और बैम उसकी तारीफ करते हुए कहता है कि तुमने एक नंबर का काम किया। कून उसे बताता है कि ऐसा कुछ खास भी नहीं है, लेकिन मुझे लग रहा था कि यहाँ पे कुछ तो अजीब हो रहा था। वहीं हम विलियम के चेहरे से कह रहे थे कि तुमने बहुत ही अच्छा किया, तुमसे यही लगता है कि तुम कून फैमिली से आते हो, तुम्हारी टीम ज्वाइन करना चाहते हो क्या? तुम्हें क्या लगता है मैं बहुत ही ज्यादा कमजोर हूँ? कून उनसे सीधा ये क्वेश्चन पूछता है और उसके बाद बैम की तरफ देख के कहता है कि अगर मेरा और रेचल का आमना सामना दोबारा हुआ तो जिंदा बचेगी या नहीं, इसकी गारंटी मैं नहीं ले सकता। वहीं अब असिस्टेंट बैम की टीम को पंद्रह डॉलर दे देता है क्योंकि वो पहला राउंड जीत चुके थे, जो कि डिडक्ट हुए थे अपोजिट टीम के उन मेंबर से जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया था, यानी कि मैड डॉग और रेचल में से। लेकिन ये ध्यान रखने वाली बात थी कि दोनों ही टीम डॉलर को कैसे कलेक्ट करती है, क्योंकि अगर किसी का भी जीरो डॉलर बचा तो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। और इसी के साथ ही ट्वेंटी मिनट का ब्रेक भी अनाउंस कर दिया जाता है, जिसके बाद सेकंड राउंड होने वाला था। वही हम फार्टसू को देखते हैं जो कि काफी थक गई थी। मैं उससे पूछता भी है क्या वो ठीक है या नहीं, और हम यूरी को देखते हैं तो कह रही थी ये नीले बाल वाला उतना भी बुरा नहीं है। और वो Pedro की तरफ हंसते हुए कहती है लगता है तुम्हारे पास ज्यादा टाइम बचा नहीं है। Pedro सिर्फ इतना ही कहता है कि अभी तो सिर्फ पहला राउंड खत्म हुआ है, अभी थोड़ा और मैच देखते हैं। वहीं पर वो वैंगनान की टीम your को कह रही होती है, जहां से लैग ये कहते चिल्ला रहा होता है कि मैं तुम सभी को एक बहुत ही अच्छा लेसन सिखाने वाला हूँ जब मैं तुमसे वापस मिलूंगा टर्टल्स। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तुम अपने लीडर को छोड़ के चले गए। मैं कून अपने मन में एनालाइज करते सोच रहा था कि हमने पहला राउंड तो किस तरह जीत लिया, जो कि बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि मुझे लग रहा था कि पहला राउंड हारने से बहुत ही अनफेयर तरीके से हमें आगे डिसएडवांटेज भी हो सकता है, जो अभी तक तो नहीं हुआ। लेकिन वो भी परेशान था हाकिन की इस कॉपी के बारे में, यानी कि विंसेंट के बारे में जो कि वैंगनान की टीम में है। वो सोच रहा था कि क्या वैंगनान का साथ देने का रीजन सिर्फ यही है, इसकी और हाकिन की नहीं बन रही या कोई और बात है। ये बहुत अजीब लोग हैं और जरूर ये कोई ना कोई सीक्रेट छुपा रहे हैं।
लेकिन आखिर ये छुपा क्या रहे हैं। हम काफी टाइम बाद वापस देख पाते उन लोगों को जिनको Pedro ने पिंजरे के अंदर बंद कर रखा था, जहाँ पे प्रिंस चिल्ला रहा था कहते हुए कि तुमने हमें पिछले एक महीने से आप बंद करके रखा है, ये चीज मुझे पागल कर रही है। वही आर्क से कहता है कि तुम शांत होकर खड़ी भी हो सकते हो। हम देख पाते हैं प्रिंस का चेहरा बहुत ही ज्यादा इरिटेटेड था, वो चिल्ला रहा था कि आखिर ह्यूमन राइट का क्या हुआ उस बच्चे का जिसकी अभी भी जवानी फूटनी चालू हुई है, हमें यहाँ से छोड़ दो, जाने दो ताकि मुझे अपना भी कुछ टाइम मिल सके। वही मीसेंग आर्क से कह दी हमें क्या करना चाहिए, मुझे तो लगता है ये पागल हो चुका है। लेकिन आर्क से कहता है इसे अकेला ही छोड़ दो। वहीं प्रिंस को देखते इसके मन में अभी भी चल रहा था कि आखिर वियोर और बाकी लोगों के साथ चल क्या रहा है वहाँ पे, और उन्हें तभी फील होता है जैसे कोई चीज हिली हो। और हम देखते हैं कि सेकंड राउंड चालू होने वाला है जहाँ बहुत सारी पाइप थी और उसके बीच में कुछ अजीब सी लाइट थी। और असिस्टेंट सभी टीम का स्वागत करते हुए कहता है कि हम आ चुके हैं second round of Dallar show के स्टेज पर, जहाँ उन्हें बताया जाता है कि HELLTRAIN का सेवेंटी फोर्थ मोटर सेक्टर है। जहाँ कून मन में सोच रहा होता है उस जगह की स्कोर को देखकर कि मोटर सेक्टर किस तरह का इंजन है क्या। जो मैंने और बाकी लोग भी चीज को देख रहे होते हैं और सबके मन में अलग अलग चीजें चल रही थी। इस गेम के रूल को भी एक्सप्लेन किया जाता है। असिस्टेंट बताता है कि सभी के पास थर्टी डॉलर होंगे इसको खेलने के लिए और इस राउंड का नाम होगा ट्रांसफरिंग द स्वीट फिश. और जैसा कि इसका नाम बताता है, इन्हें इस मछली को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाना होगा जहाँ पे डेस्टिनेशन दिया गया होगा। और अभी वियोल की टीम के पास ही स्वीट फिश है, उनके पास ही ये मौका होगा कि स्वीट फिश को वो सेफली किसी भी तरीके से मोटर की कोर तक लेकर जाए जो कि इसके सेंटर में है, इन पाइप्स के थ्रू होते हुए। यहाँ एक्सप्लेन करता है कि कोर वो जगह है जो कि लाल सी दिखने वाली रेड स्फीयर है उन पाइप्स के बिल्कुल बीचों बीच। और अगर वियोल की टीम ये स्वीट फिश वहां ले जाने में कामयाब हो जाती है और उसके सभी लोग जिंदा भी रहते हैं स्वीट फिश के साथ, तो ये गेम को वियोल की टीम जीत जाएगी। वहीं अगर हाकिन की टीम इस स्वीट फिश को मारने में कामयाब हो जाती है तो हाकिन की टीम जीत जाएगी। और गेम स्टार्ट होने के साथ ही सभी पार्टिसिपेंट को अलग अलग टीम में अलग अलग पाइप में भेज दिया जाएगा, जहां पर उस टीम में या उस ग्रुप में एक से तीन लोग हो सकते हैं। और हर टीम का काम ये होगा या तो उस मछली को मारना या तो उसे बचाना, जिस भी टीम में वो है इस पाइप के थ्रू जाते हुए। और स्वीट फिश कून के ग्रुप के पास हुई क्योंकि उसी ने उसे लास्ट राउंड में जीता था, तो और कोई और रेगुलर उस सेम पाइप में आ जाते हैं तो उन्हें आपस में फाइट करनी होगी और वो उन्हें हरा कर उनके डॉलर भी उनसे ले सकते हैं। और ये डॉलर जो कि जीते गए इन पाइप्स में लड़कर, उनका यूज किया जा सकता है अलग अलग डोर्स को खोलने या बंद करने के लिए जो कि इन पाइप्स को आपस में जोड़ती हैं। और इसी के साथ एक काफ़ी इंटरेस्टिंग रूल को बताया जाता है कि अगर किसी एक टीम ने पंद्रह डॉलर यूज़ किया है किसी दरवाजे को बंद करने के लिए, तो उसके सामने वाली टीम को उसी दरवाजे को खोलने के लिए पंद्रह डॉलर से ऊपर का यूज करना पड़ेगा। इन फाइटिंग्स के बाद जो भी डॉलर वो जीतेंगे इस केस में वो डबल होने वाले हैं, जो कि दो तरीके से होंगे। जैसे अगर किसी रेगुलर के पास अपने टेन डॉलर है तो डबल होकर ट्वेंटी डॉलर हो जाएंगे, लेकिन उनके टीम के पास अगर ट्वेंटी डॉलर है तो इस केस में वो डबल होकर सीधे फोर्टी डॉलर हो जाएंगे। तो इसीलिए जितने भी डॉलर यूज किए जा रहे हैं उसे काफी ज्यादा सोच समझ कर खर्च करना चाहिए। और इसी के साथ इन्हें अलग अलग ग्रुप में बनाकर अलग अलग पैसे में भेजा जाएगा। अब इन सब चीजों का एनालाइज कर रहा था, मैंने सोच रहा था कि सामने वाली टीम को पहले अटैक करने का मौका देंगे, ऐसे तो हम अकेले अकेले बहुत ज्यादा कमजोर हैं, लेकिन हम अलग अलग ग्रुप में उनसे फाइट करते हैं तो बहुत ही आराम से हारे जाएंगे। और इसीलिए हमें अपने एनिमीज को खत्म करना होगा इससे पहले कि वो हमें हरा सके। वहीं बैम और हाकिन भी अब तैयार हो चुके थे और इसी के साथ हाकिन मन में सोच रहा था कि मैं इसके लिए वेट नहीं कर सकता और भी। और अनाउंसमेंट होती है कि सभी को गुड लक जो भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं इस गेम के अंदर, और गेम स्टार्ट हो जाती है। और हम सभी को देखते हैं अलग अलग पाइप के अंदर अलग अलग ग्रुप्स में ट्रांसफर होते हुए। हमको हमको अलग अलग ग्रुप बनते हुए देखते हैं, जैसे कि बैम और दो साथी या हाकिन और डैनियल आयना। हम सबसे पहले कून को देखते हैं जो कि नोटिस करता है कि उसे लगा था कि पाइप अंदर से बहुत ही गंदी और बदबूदार होगी, लेकिन काफी ज्यादा साफ है। वहीं कून अपने साथियों से कहता है कि तो हमें इस स्वीट फिश को कोर तक लेके जाना है, जहाँ मिस्टर स्वॉर्ड्समैन उसे कहता है कि तुम एकदम से इतने अच्छे कैसे बन गए। लेकिन कून कहता है मुझे ऐसे तो अपने मेंबर्स उतने अच्छे लगते नहीं, लेकिन क्या करें ये मैच है इसलिए हमें अब चलना चाहिए। हम देखते हैं कि इन तीनों के साथ ही स्वीट फिश भी चल रही है, जहाँ इनके पास टोटल 125 डॉलर है, कून के पास 2x, ल्यून के पास 3 और स्वॉर्ड्समैन के पास 2। वहीं इसके बाद विंसेंट और वैंगनान पे फोकस करते हैं, जिनके सामने गेट क्लोज होता है, तो दोनों एक ही टीम में थे, जिनके पास टोटल 12 डॉलर थे, जिनमें से वैंगनान के पास 5 और विंसेंट के पास 7। और ये सोच लेते हैं कि हमें हाकिन को हराना ही है। जब वैंगनान के पास अभी भी वही चाकू था तो उसने पहले यूज किया था। वही हाकिन की टीम को हम देखते हैं जिसके अंदर हाकिन था, एना और डैनियल थी, जिनके पास टोटल 16 डॉलर थे। वही हाकिन डैनियल को कहता है कि तुम्हें पता है ना कि मछली बाद में आती है, पहले हमें विंसेंट को पकड़ना होगा। और डैनियल कहता है हाँ मैं भी एमली का यूज कर रहा हूँ ताकि मैं दूसरों को ढूंढ सकूँ, और एक एक करके हमें उन सभी को खा जाना चाहिए। और वैसे भी हमें डॉलर की जरूरत पड़ेगी अगर हम स्वीट फिश को पकड़ना चाहते हैं। वही हाकिन एक क्रीपी स्माइल के साथ कहता है ज्यूल ग्रेस को एंड में हम निपटा देंगे। वही इसके बाद हमें एक और ग्रुप दिखाया जाता है जिसके अंदर फाटसो, यॉन और एक और उनका साथी होता है जिनका टोटल 16 डॉलर थे। जब फाटसो कह रही होती है कि पाइप काफी बड़ी है तो काफी ज्यादा कम चांसेस है कि हमें एनिमीज जल्दी मिल जाए और तब तक मैं अपने शुगर को भी चार्ज कर सकती हूँ। और ये भी कह रही होती है कि काफी बेकार चीज है कि मुझे तब खाना पड़ रहा है जब मेरे साथ एक बहुत ही पतली सी लड़की है। यौन शौक से उससे पूछती है कि क्या आप प्रॉब्लम मैं हूँ, जिसमें फाटसो कहती है हाँ, एक काफी अनकंफर्टेबल होता है खाना जबकि एक पतली लड़की आपके साथ हो। वो तीसरा साथी उससे कहता है अच्छा तो तुम्हें इससे फर्क पड़ता है, मुझे तो लगा था कि तुम ऐसे ही खाती रहती हो पूरे दिन बिना सोचे। जिसमें फाटसो कहती है नहीं मैं बहुत ही ज्यादा कम खा रही हूँ। जिसमें सभी लोग हंसने लग जाते हैं। और हम देखते हैं एक बड़े से पैनल में कि उनके ठीक पीछे मैड डॉग और एंजल हैं जो कह रहे होते हैं कि हमें इसी तरफ जाना चाहिए। तो एक स्टार्ट होती है बैम के ग्रुप से, जहां हम देखते हैं बैम और उसके साथ विलियम के दो चेले थे जिनके पास टोटल सिर्फ सात ही डॉलर थे। इनमें से उनका एक साथी काफी डर रहा था कि कभी भी एनिमीज उन पर अटैक कर सकते हैं कहीं से भी, और वो अपने आप को मनी मन कोस रहा था कि उसने यहाँ पे आने के लिए खुद को वॉलंटियर किया ही क्यों। जिसको सुनकर उसका साथी मुंटारी उससे कहता है कि अगर तुम्हें इतना ही डर लग रहा है तो अपने सारे डॉलर मुझे क्यों नहीं दे देते हो और यहाँ से चले जाओ। जिस पर ये कहता है कि मैं ऐसा नहीं कर सकता क्योंकि अगर मैं अपने सारे डॉलर तुम्हें दे दिए तो क्या पता मैं मर जाऊँ, मैं कुछ भी करके एंड तक सर्वाइव करना है। वहीं वो ये भी नोटिस करता है कि यहाँ पे इतनी ज्यादा शांति और इतनी क्रीपी जगह है कि ऐसा लगता है किसी वक्त कोई घोस्ट यहाँ पे आ सकता है। लेकिन उसके मन में ये भी सोचता है कि अगर कुछ आना ही है तो हाकी ना है क्योंकि मैं उससे लड़ना चाहता हूँ। लेकिन उसका साथी चीज से चिढ़ आता है, उसे कहता है कि अपना मुंह बंद करो, ऐसी बकवास बातें मत करो, क्योंकि ऐसी मनहूस केस में हम यहाँ से भाग भी नहीं पाएंगे क्योंकि हमारे पास उतने डॉलर ही नहीं है। इस पर वो भी एग्री करता है कि ये तो एक प्रॉब्लम है कि हम भाग नहीं सकते अगर एनिमी हमारे सामने आ जाते हैं, क्योंकि हमारे पास उतने डॉलर ही नहीं है जिससे हम किसी डोर को क्रॉस कर सके।
वही बैम इन दोनों की बात जो इतने से सुन रहा था कहता है कि ये बात सही है कि हमारे पास कम डॉलर है और इसीलिए हमारे एनिमीज के पास ज़्यादा चांसेस होंगे स्वीट फिश तक पहुंचने के लिए या हमारा रास्ता ब्लॉक कर देने के लिए उन डॉलर का यूज़ करके, और इसीलिए हमें अपने दोस्तों से काफ़ी जल्दी मिलना होगा बाकियों को हराते हुए। और वैसे हमारे पास ज़्यादा डॉलर नहीं है, लेकिन अपने सबके काफ़ी अच्छे से यूज़ करें तो ये भी काफ़ी काम के हो सकते हैं। वही हम देखते हैं काफ़ी अजीब सी आवाज़ को, जहाँ पर विलियम, बोरो और साची एक टीम में थे। जब विलियम कह रहा था कि जितना मैं सोचा था उससे ज़्यादा डेंजरस है ये पाइप। साची कहता है कि ठीक है ये सब तो, लेकिन हमें कुछ भी करे काफ़ी जल्दी करना होगा और हाकिम तक पहुंचना होगा इससे पहले कि अपने किसी और कॉपी को ढूंढ पाए। जब वो पहले तक स्वीट फिश से किसी भी तरह से पहुंचे उससे पहले हमें उसे खत्म करना होगा। वहीं हम हाकिम की टीम को भी देखते हैं जिसके साथ एना थी और डैनियल था, और हम रैक की टीम को भी देखते हैं जिसके साथ वो स्लीपी रेगुलर थी। जैसे वो कह रहा था क्या तुम मर गई हो या जिंदा हो, आखिर चल क्या रहा है, व्हाट द हेल. और हम वापस देखते हैं फास्ट ग्रुप को, इनके पाइप में बहुत ही अजीब से स्ट्रक्चर बने हुए थे और वो समझ नहीं पाते कि आखिर किस लिए बना है। योन कहती है कि मैं ऊपर एग्जिट तो देख पा रही हूँ, लेकिन क्या हमें इन सब पे जंप करते ऊपर जाना होगा, और इनके बीच का डिस्टेंस भी काफी ज्यादा है, हम इतना दूर तक जंप नहीं कर सकते। जहाँ उनका साथी योन को ऑफर देता है कि मेरे पास विंग्स है, मैं तुम्हें कैरी करके ऊपर जा सकता हूँ, जिस पर योन अपने दूसरे साथी यानी फाटसो के बारे में पूछती है कि इसका क्या, लेकिन वो कह देता है कि बहुत ही ज्यादा हैवी है और इतने भारी को ऊपर लेकर मैं उड़ नहीं सकता। जिस पर फाटसो कहते हैं हमें कहीं और से घूम के जाना चाहिए, ऐसा हो नहीं सकता कि पाइप के बस यही एक रास्ता ऊपर जाने के लिए। वहीं एंजल और मैड डॉग इसको नोटिस कर लेते हैं कि काफी अजीब सी पाइप है, और अब फाटसो भी नोटिस कर लेती है कि इनके पीछे इनकी अपोजिट टीम में कौन था जिससे वो बदला लेना चाहती थी। वहीं एंजल हंसते हुए कहती है कि हम कितने लकी हैं कि तुमसे इतनी जल्दी मिल गए। वहीं फाटसो मन में भी चल रहा था कि उसके पास अभी भी इतना शुगर नहीं है कि अपनी पूरी पावर का यूज कर सके इन्हें हराने के लिए। वहीं मैड डॉग सोच रहा था कि अब मैं तुम्हें हरा के वो सारे डॉलर वापस ले सकता हूँ जो मैं उस टाइम हारा था फर्स्ट राउंड में, और उसी के साथ उसे कहता है कि तैयार हो जाओ कैंडी। लेकिन योन एक फायर अटैक का यूज करके उन्हें कहती है कि ये नहीं होने वाला। जब उनका साथी भी ये साइड हट के कहता है कि अच्छा हुआ मैं बच गया, वरना मैं तो अभी फ्राइड चिकन में बदलने वाला था। और इसी के साथ वो अपने साथियों को एक ओपनिंग भी देती है वहां से भागने के लिए, लेकिन पार्ट्सो कहती है कि मैं भाग नहीं सकती, मैं उसके लिए कुछ ज्यादा ही बड़ी हूँ साइज में। लेकिन योन उसे उठा के सीधे ऊपर फेंक देती है और कहती है अपना मुंह बंद करो। वहीं उसका साथी ये देखकर काफी इंप्रेस हो जाता है कि वो सही में टेन फैमिली से है और काफी ज्यादा ऑसम भी है। और वो लोग पहले उस एरिया पे पहुंच जाते हैं जहाँ उन्हें जंप करके जाना था। वहीं एंजल उसका साथी सोच रहे थे कि काफी ज्यादा हॉट था जो अटैक योन ने किया था इनके ऊपर। वहीं योन और उसके साथी जो कि ऊपर गए थे कूद कर, वो हर जगह बाउंस करने लग गए थे। वहीं जहाँ एक तरफ तो योन को इन बाकी साथियों को पता नहीं लग रहा था कि आखिर चल क्या रहा है। योन कहती है कि thank you for the meal, अब मैं तुम्हें खत्म करने वाली हूँ। और इनका तीसरा साथी उसी टाइम एंजल के अटैक को रोक लेता है ये कहते हुए कि तुम सोच क्या रही हो करने की, तुम्हें पता नहीं है ये टेन फैमिली की एक लेडी है। उसे अपने पंजे से रोकते हुए कहता है कि तुम्हारे मैनर्स कहाँ पर हैं और तुम्हें उससे फाइट करनी चाहिए जिसके पास तुम्हारे जैसी विंग्स है, क्या तुम्हें ऐसा नहीं लगता? जहाँ एंजल उन्हें सोच रही थी कि who the hell is this guy, आखिर है कौन ये चिकन हेड। वहीं इयोन जो नीचे गिर गई थी वो चिल्ला रही होती कि मैं तो भूल ही गया था कि मैं उड़ नहीं सकती। वहीं चिकन हेड उसे कह रहा था कि तुम चिंता मत करो मिस, मैं तुम्हें बचाऊंगा। जहाँ योन उसे डांटते हुए कहती है कि तुम नीचे कहाँ देख रहे हो। जिसके बाद एंजल उस पर अटैक करके योन को नीचे गिरा देती है और हंसते हुए कहती है तो तुम अब फाइनली मेरे सामने हो और मेरा दिल ये देख के बहुत ज़्यादा दुखता है कि तुम पूरी तरीके से खराब हालत में हो, जबकि तुम टेन फैमिली की एक नोबल लेडी हो। और ये कहते हुए उसे ताना मारती है हंसते हुए। और उसके बाद हम एंजल के अंदर की जलन देख पाते हैं जो उसे कह रही होती है मैं तुम्हें पहले से ही पसंद नहीं करती थी, एक ऐसी लड़की जो कि टेन फैमिली से है और सुंदर भी है और उसके साथ ही साथ उसके पास बहुत ही पावरफुल अटैक्स है जो कि बहुत ही अच्छा बिहेव भी करती है। तुम्हारा ये बिहेवियर मुझे गुस्सा दिलाता है। जिसके साथ ही एंजल्स के ऊपर एक बहुत ही खतरनाक अटैक कर देती है अपने वेपन के साथ। जहाँ पे योन सोचती है कि मैं क्या करूं, मैं तो एक नॉर्मल सी फ्लेम यूज करने वाली लड़की हूँ तो किसी को कोई भी डैमेज नहीं पहुंचा सकती, मुझे क्या करना चाहिए। जहाँ फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि योन ने कैसे एक आदमी से अपने आप को फ्लेम सिखाने के लिए रिक्वेस्ट की थी ताकि उसे सिखा सके फायर को कैसे कंट्रोल किया जाता है। तो उसने कहा कि कैसी नॉनसेंस बात है, योन फैमिली पैदा होने के साथ ही फायर को कंट्रोल करना जानती है और तुम मुझे ये सिखाने के लिए कह रही हो, ऐसा मजाक कर रही हो। उसे यहाँ तक कहता है कि अगर कोई बच्चा योन फैमिली में पैदा होता है वो उसी मोमेंट से खुद ही एक फ्लेम बन जाता है, उन्हें कोई भी फायर कंट्रोल करना नहीं सिखा सकता। लेकिन योन अपने मन में सोच रही थी कि मैं ये नहीं सुनना चाहती थी और उसे अपने पास्ट की और भी बुरी यादें आने लग जाती है कि कैसे उसकी फायर कंट्रोल ना करने की वजह से बहुत सारे लोग पहले मर चुके हैं, कैसे बचपन में किसी की जान लेने की वजह से ये कॉम्प्लीमेंट मिला था कि ये बहुत ही पावरफुल फ्लेम का यूज कर सकती है और वो इस फैमिली के लिए सबसे खास है, जहाँ तक कि वो एक दिन प्रिंसेस ऑफ जहार भी बन सकती है। उसके मन में ये सारी चीजें बार बार गूंज रही थी कि वो कैसे खुद ही एक फ्लेम है, लेकिन उसके बारे में कुछ जानती भी नहीं कि आखिर वो कैसी फ्लेम है। और इसी के साथ वो एंजल पे खतरनाक अटैक कर देती है जिसको एंजल अपने ऊपर ले लेती है और सोचती है कि काफी ज्यादा हॉट था। और अब यौन के साथ हम भी नोटिस करते हैं कि एंजल के विंग्स पहले से भी ज्यादा बड़े हो चुके थे, वो रियल में अब एंजल लग रही थी और उसके साथ में उसके आसपास का ऑरा काफ़ी ज़्यादा चेंज हो गया था और काफ़ी ज़्यादा डेंजर से बन चुका था, जो कि बसते हुए योन की तरफ ये कह रही थी कि अच्छा हुआ कि तुम बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर नहीं हो वरना मुझे भी मज़ा नहीं आता। और कितने दिन हो चुके हैं पहले की तरह अपने पूरे विंग्स का पूरी पावर को यूज़ करने से। जब हम एंजल की आंखों में कुछ क्रेजीनेस देखते हैं जिसने अपने कंधे पर अपना ट्राइडेंट रख रखा था और उससे कहती है चलो कुछ मजा करते हैं फायर लेडी। जहाँ दूसरी तरफ इनका अपोनेंट अभी भी ये सोच रहा था कि मुझे पहले किससे डील करना चाहिए, क्या उसे पहले कैंडी को पेलना चाहिए क्योंकि उसके पास टेन डॉलर थे। लेकिन तभी उसे पीछे से एक आवाज़ सुनाई देती है कि दरवाज़ा खुला क्यों है, क्या इसके अंदर कोई है। और हम देखते हैं यहाँ पे बैम के ग्रुप को यहाँ पर आते हुए और यहाँ पे मैडॉक नोटिस करता है कि यहाँ और कोई नहीं बल्कि ड्यूअल ग्रेस आ गया था। इसी इंटेंस और खतरनाक मूवमेंट पे टावर गॉड की सेक्शन वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। तो नेक्स्ट चैप्टर में आप लोग देखने वाले हैं कि आखिर इस फाइट का क्या रिजल्ट होने वाला है जो कि एंजल और यौन के बीच में होगा। क्या हमें यौन की पावर को फाइनली देखने को मिलेगा या नहीं, क्या यौन पेली जाएगी। वहीं दूसरी तरफ बैम के यहाँ आने पर इस फाइट पे क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है, वहीं कून अपनी टीम के साथ क्या स्वीट फिश को बचा पाएगा कोर्ट तक ले जाने में। ये सब के आंसर्स को जानने के लिए हमारे नेक्स्ट वीडियो का वेट करें। तब तक के लिए आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमें कमेंट करके बता सकते हैं आपको और कौन सी वीडियो चाहिए।